नमस्कार, मैं हूं आपके साथ यामिनी शर्मा। लेबनान में इजरायल ने ग्राउंड ऑपरेशन शुरू कर दिया है। इजरायली टैंक लेबनान के अंदर दाखिल हो गए हैं। लेटेस्ट अपडेट क्या है और इजरायल के सामने क्या बड़ी चुनौती है, ये जानने के लिए हमारे साथ है मयंक।
देखिए यामिनी, 18 साल बाद इजरायल की जो सेना है वो लेबनान की सीमा के अंदर दाखिल हुई है और 18 साल बाद ये एक ग्राउंड ऑपरेशन है जो आईडीएफ ने शुरू कर दिया है। और हम आपको बताएं जो अभी लेटेस्ट अपडेट है उसके मुताबिक जो इजरायली टैंक्स हैं वो लेबनान की सीमा के अंदर दाखिल हैं। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि इजरायल के लिए लेबनान में ग्राउंड ऑपरेशन करना आ, कितना चुनौती भरा होगा। हम आपको बताते हैं इजरायली सेना के सामने पांच बड़ी चुनौतियां हैं जो जिनसे निपटना इजरायल के लिए बिल्कुल आसान नहीं होगा। देखिए सब हाँ, सबसे बड़ी बात तो ये है कि hezbollah ने पूरे लेबनान में एक टनल्स का जाल बिछा रखा है। देखिए हमने पीछे भी देखा था कि वीडियोस सामने आए थे, उस वीडियोस में हमने देखा था कि hezbollah के द्वारा ही कुछ ये वीडियोस रिलीज़ किए गए थे जिसमें बताया गया था कि काफ़ी सारी टनल्स हैं जिसमें अंदर हथियार हैं और ये टनल्स के अंदर इतनी बड़ी टनल्स हैं कि उसमें व्हीकल्स भी जा सकते हैं। तो देखिए ये बिल्कुल वैसे ही हालात हैं जैसे कि गाज़ा में हमास ने अपनी सुरंगें बना रखी हैं और ये अभी तक इजरायल के लिए एक पहेली बनी हुई है। बताया जाता है कि जो किडनैप किडनैप हुए हैं इजरायली नागरिक वो इन्हीं टनल्स में उनको रखा गया है और वो कहाँ है इसके बारे में अब तक इजरायल को जानकारी नहीं मिली है। तो आप देखिए कि जो hezbollah की टनल्स हैं इनका पता लगाना, इनको डिस्ट्रॉय करना, ये इजरायल के लिए पहली बड़ी चुनौती है। देखिए दूसरी जो सबसे बड़ी चुनौती है, हमने जो देखा पहले भी पीछे भी कि hezbollah के पास बहुत बड़ी संख्या में हथियार हैं। देखिए लगातार इजरायली एयरफोर्स जो है, आईडीएफ जो है, एयर स्ट्राइक्स कर रही है और उनका जो मेन टारगेट है वो hezbollah के इन हथियारों के ठिकानों पर ही लगातार अटैक हो रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद ऐसा बताया जा रहा है कि hezbollah के पास अब भी बहुत बड़ी संख्या में हथियार हैं और जिससे जो है इजरायल के ऊपर अब भी बड़ा घातक हमला करने में hezbollah सक्षम है। हम आपको एक रफ फिगर बताते हैं जो कि कुछ एक्सपर्ट्स बताते हैं या जो सोशल मीडिया पे ऐसी चर्चाएं हैं उसके मुताबिक करीब 400 लॉन्ग रेंज Missiles अब भी जो है hezbollah के पास हैं। मीडियम रेंज रॉकेट्स हैं उनकी संख्या बताई जाती है कि करीब 5000 मीडियम रेंज रॉकेट्स अब भी hezbollah के पास हैं। वैसे ही शॉर्ट रेंज रॉकेट जो है उनकी संख्या करीब पैंसठ हज़ार है। देखिए ये बहुत बड़ी संख्या है, पैंसठ हज़ार रॉकेट्स होना, इससे अभी भी इजरायल पे hezbollah चाहे तो बड़ा अटैक कर सकता है। उसी तरह गाइडेड मिसाइल जो है वो करीब आठ हज़ार बताई जाती हैं कि जो ये आकलन जो है ये मोसाद का है, जो सीआईए का है, इनके मुताबिक अब भी जो है वो बड़ी संख्या में गाइडेड Missiles जो हैं वो hezbollah के पास हैं। वैसे एयर टू सरफेस Missiles की संख्या बताई जाती है कि सत्रह ऐसी एयर टू सरफेस मिसाइल हैं। हमने अभी हाल ही में देखा, देखा था कि दो बैलिस्टिक मिसाइल से इजरायल के ऊपर हमला किया था hezbollah ने। तो देखिए अब बताया जा रहा है कि एयर टू सरफेस मिसाइल करीब ऐसी सत्रह Missiles वो भी हैं और करीब दस हज़ार ड्रोन अब भी ऐसे हैं जिनका इस्तेमाल हमले के लिए किया जा सकता है। तो देखिए, ये जो दूसरी बड़ी चुनौती है आईडीएफ के लिए या इजरायल के लिए, वो है hezbollah के हथियार, जो अब भी बड़ी संख्या में मौजूद हैं। इन्हें ढूंढना है, इन्हें खत्म करना है, ये आसान काम नहीं है। तीसरी बड़ी चुनौती जो इजरायल के लिए है, ऐसा बताया जाता है कि करीब पचास हजार लड़ाके हैं hezbollah के, पचास हजार से कुछ लोग शायद एक लाख तक भी कहते हैं। ये वो फोर्स है जो hezbollah के पास है और जो इजरायल के खिलाफ अब ग्राउंड अटैक की तैयारी में है। देखिए, इजरायल के टैंक्स जो हैं वो लेबनान के अंदर हैं, जो बॉर्डर वाले इलाके हैं वहां पे ऑपरेशन हो रहा है, लेकिन बड़ी संख्या में hezbollah के लड़ाके हैं जो इजरायल को काउंटर करने के लिए तैयार हैं। देखिए, हम आपको बताएं, अठारह साल पहले जब इजरायल की सेना लेबनान के अंदर दाखिल हुई थी, तब इन्हीं hezbollah के लड़ाकों ने एक जबरदस्त टक्कर दी थी इजरायली फोर्सेस को, और बल्कि कई इलाकों से इजरायली फोर्सेस को पीछे भी हटना पड़ा था। तो अब ये अंदेशा भी जताया जा रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो ग्राउंड ऑपरेशन है, कहीं इसमें एक बार फिर इजराइल को जो है वो कड़ी चुनौती का सामना करना पड़े। देखिए, हम आपको चौथी बड़ी चुनौती बताते हैं जो इजराइल के लिए है, वो ये है कि जो hezbollah के लड़ाके हैं, जिस एरिया में, देखिए ये दक्षिणी लेबनान का जो एरिया है जहां पे ये ग्राउंड ऑपरेशन अब इजराइल ने छेड़ दिया है, इजराइल के टैंक अंदर है। देखिए, ये वो इलाका है जहां पे जो hezbollah के लड़ाके हैं वो इस पूरे इलाके से अच्छी तरह परिचित हैं। इजराइल की सेना बाहर से अंदर आई है, कौन से इलाकों में टनल्स है, कहां से हमले करने हैं और कहां पे हमला करने के बाद छुपना है, ये इलाका जो hezbollah के लड़ाके हैं वो अच्छे से जानते हैं। इसलिए इजराइल के लिए बिल्कुल सैनिकों के लिए आसान नहीं होगा कि हमला करना है, हमला करके हथियारों के जो ठिकाने हैं उनको डिस्ट्रॉय करना या जो hezbollah के लड़ाके हैं उनको ग्राउंड अटैक में ख़त्म करना, ढूंढना, ये अपने आप में एक बड़ी चुनौती होगी। और देखिए, जो पांचवी सबसे बड़ी चुनौती है इजराइल की, देखिए हमें ये समझना होगा इजराइल करना क्या चाह रहा है। इजराइल ने जो ये अटैक किया है, ग्राउंड अटैक करने के बाद इजराइल ये चाहता है कि जो ईरान से हथियारों की सप्लाई हो रही है या जो रसद की सप्लाई हो रही है लेबनान को, उस सप्लाई लाइन को, उस सप्लाई चेन को काटा जाए ताकि लेबनान को किसी तरह के हथियार ना मिले। ये एक बड़ा चुनौती है इजराइल के सामने। लेकिन देखिए क्या है कि इस पूरे इलाके में इजराइल एयर स्ट्राइक, जब भी कोई कंट्री एयर स्ट्राइक करती है तो एयर स्ट्राइक करके आप देखिए टॉप लीडर्स को मार लेंगे, आप जो है वो वहां की कुछ इमारतों को ध्वस्त कर देंगे। लेकिन अगर आपको एक कॉन्क्रीट रूप से अगर आप ये चाहते हैं, इजराइल चाहता है कि एक बफर जोन तैयार हो जाए ताकि लेबनान से hezbollah जो अभी उत्तरी इजराइल पे जो रॉकेट्स के हमले करता है वो हमले ना कर पाए, एक बफर जोन, एक ऐसा इलाका बना दिया जाए जो कि इजराइल के कब्जे में हो, ताकि अगर कोई रॉकेट्स फायर होते भी हैं तो वो उत्तरी इजराइल पे ना गिरें। ये इजराइल की कोशिश है, लेकिन ये आसान काम नहीं है। देखिए, हमने कई बड़े वॉर देखे हैं पिछले कुछ समय में, चाहे वो इराक वॉर हो, चाहे वो अफगानिस्तान वॉर हो। देखिए, यहाँ पे जब भी अटैक होता है तो बाहरी जब भी कोई भी देश की सेना जब यहाँ पे जाके ऑपरेशन करती है तो वो ग्राउंड ऑपरेशन कभी आसान नहीं होता। एयर स्ट्राइक आसान होती है, आप मिसाइल से अटैक करिए, आप एयर एयर आपने जो है एयर वॉर प्लेन से अटैक कर दिया, वो आसान है, लेकिन जब आप ग्राउंड फोर्सेस अंदर जाती हैं तो उसके लिए कई चुनौतियाँ होती हैं। तो देखिए ये पांच बड़ी चुनौतियाँ हैं जो हमने आपको बताई जो इजरायल की फोर्सेस के सामने हैं। और निश्चित रूप से देखिए गाज़ा में हालात जो थे वो इजरायल के लिए थोड़े आसान थे। वहाँ पे हमास के जो लड़ाके हैं, हमास की जो फोर्सेस थी, उनको काउंटर करना एक ज़्यादा आसान था क्योंकि उनके पास वो हथियार नहीं थे जो hezbollah के पास हैं, उनकी संख्या भी वहाँ पे कम थी। और देखिए जिस तरह से वहाँ पे अभी भी इजरायल के अंदर ये मांग उठ रही है कि जो किडनैप किए गए नागरिक हैं इजरायल के, उनको छुड़ाने पे फोकस करना चाहिए। तो देखिए कुल मिला के ये जो ग्राउंड ऑपरेशन है, ये बात तो साफ है कि पिछले कुछ दिनों में इजरायल ने लेबनान को बड़ा सेटबैक किया है, hezbollah को बड़ा सेटबैक किया है, बड़े टॉप लीडर्स मारे गए हैं। लेकिन अब बताया जा रहा है कि जल्दी hezbollah के नए लीडर का चयन भी हो जाएगा, चुनाव हो जाएगा। और दूसरी तरफ hezbollah की तरफ से जो उनके डिप्टी चीफ हैं उन्होंने भी ये कहा है, ईरान की तरफ से भी ये कहा जा रहा है कि भाई जो नसरल्लाह की मौत हुई है उसका बदला लिया जाएगा। अब इन हालात में अगले कुछ दिन जो हैं वो इस पूरे इलाके के लिए बेहद घातक और ख़तरनाक साबित होने वाले हैं। इजरायल Netanyahu किसी भी कीमत पर रुकने को तैयार नहीं है, ग्राउंड ऑपरेशन कर रहे हैं, लगातार हमले जारी हैं। अब ऐसे में देखना है कि ये जो लड़ाई hezbollah के लड़ाकों के बीच में और इजरायल की सेना के बीच पे ग्राउंड पे लड़ी जाएगी, इसका क्या रुख होगा, इसमें किसका अपर हैंड होगा, ये आने वाले कुछ दिनों में पता चलेगा।
धन्यवाद मयंक, इस पूरे मामले पर हम आपको आगे अपडेट देते रहेंगे।